हेलो हेलो फ्रेंड, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। और ये मॉर्निंग का ही टाइम था, तो क्या हुआ ना कि मंदिर में पानी फैल गया था, जो रात को घंटी में भर के रख देते हैं, वही बेटा पूजा करने जा रहा था, उसने जैसे ही उठाई और सुबह सुबह ये पंगा पड़ गया मेरे को, एक काम बढ़ गया था। और मंदिर में पानी फैलने के बाद फिर उसको पूजा करनी थी, उसने लाइट जला दी, तो मुझे डर लग रहा था कि लोहे का ही मंदिर है, कहीं करंट न लग जाए। तो पहले मैंने सोचा कि इसको निपटा लेती हूँ। किचन में सब कुछ काम छोड़ा और पहले मंदिर को साफ़ करने आ गई। तो मैंने सोचा कि चलिए जब वो ऐसा हो गया है इसका तो पीछे से भी हटा के साफ़ कर देती हूँ। तो मैं पीछे से हटा के भी इसको अच्छे से साफ़ कर दूँगी। और ये देखिए, और सोच तो काफ़ी दिन से रही थी पर कर नहीं पा रही थी। वैसे मैं नहा के करती हूँ और आज मैंने सोचा कि मुझे डर लग रहा था, तो मैंने सुबह सुबह पहले चाय वगैरह ही पी थी। तो मैंने सोचा पहले मंदिर को साफ़ कर लूँ, उसके बाद में सब कुछ करूँगी, क्योंकि पूरे में पानी पानी हो गया था और तस्वीर वगैरह पूरी हो गई थी। तो ये देखिए मैं अच्छे से इसको क्लीन कर दूँगी। और देखिए पूरा कपड़ा पूरा भीग गया था, जितनी भी फ़ोटो वगैरह थी पूरी भीग गई, मतलब ऐसे करके पानी गिरा था। तो इसमें ये लोहे का है तो इसमें करंट का डर बहुत रहता है। तो मैंने अच्छे से इसको पोंछ दिया, पहले एक कपड़े से पोंछा, फिर दूसरे से सूखे से पोंछ दिया और उसके बाद में सूख गया था। उसके बाद में इसमें दूसरा कपड़ा अच्छे से लगा के, वही है ना कि सोचो क्या और हो क्या जाता है। आ, सोच क्या रही थी आज ये करूँगी और हो क्या गया था कि मंदिर का ही मतलब हो गया। तो चलिए कोई नहीं। तो मैंने इधर ये जो नीचे लकड़ी पर रखा है वो भी हटा के पूरा वो भी साफ़ की थी और उसको भी साफ़ करने के बाद में तब उठा के मंदिर रखा है। तो बहन थी मेरी जो इधर, तो वो उसने सारा लगवा दिया, उसने पूरी फ़ोटो वगैरह साफ़ की थी। तो ये देखिए कुछ ये सामान पड़ा है, तो मंदिर के बर्तन वगैरह इनको ले जाऊंगी और ये कपड़ा है इसको धोने के लिए डाल दूँगी। और ये फ़ोटो लगी है ये भी साफ़ कर दूँगी। तो फ़ोटो वगैरह उसने साफ़ कर दी थी और मैंने लगा दी, फिर मंदिर को सेट कर दिया अच्छे से। तो और सुबह सुबह अपना भी क्या हाल रहता है ये देखिए, सुबह सुबह इतना काम होता है, इतना काम होता है कि बहुत ज़्यादा। और ऊपर से एक ये और बढ़ गया, एक तो वैसा ही काम और एक मंदिर का बढ़ गया। तो कोई नहीं, चलिए देखिए मंदिर साफ़ करने के बाद में मैं आई थी और सब्ज़ी बनाने लगी थी। उसको तो स्कूल भेज दिया था उसका बना के, तो मैं इधर सब्ज़ी बना रही थी।
और तेल दिया है पहले और उसमें डाला है जीरा और उसके बाद में हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, बस ये डाल के इस सब्ज़ी पहले मेरी तड़का लगती है, फिर दोबारा से मैं फ्राई करती हूँ इस सब्ज़ी को। तो और मैं कढ़ाई मेरे पास तीन या चार हैं, पर फ्राई पैन की ऐसी आदत हो गई है, फ्राई पैन की, सॉरी फ्राई पैन बोल रही कि ना जल्दी से इसमें सब्ज़ी बन जाती है और ये ऊपर ही रहता है तो हाथ यही लग जाता है। तो शिमला मिर्च आलू की सब्ज़ी बनाऊँगी और मैंने इसको डाल दिया, डाल के ऐसे ही नमक डाल के ढक दूँगी और ढकने के बाद बीच में मैंने देख ली थी दो एक बार, बन गई सब्ज़ी। उसके बाद में पहले पापा के लिए सब्ज़ी निकाल दी और फिर से इसमें तड़का लगा रही हूँ। तो डबल तेल लगता है और डबल ही मेहनत और डबल ही सब कुछ लगता है। तो मैंने तेल दिया इसमें और उसके बाद में देखिए हरे मिर्च काट लिए मैंने, इसको भी डाल दूँगी, सब्ज़ी में ही डालूँगी। तो और ये भी घर पे ही थे। तो देखिए मैंने तेल दिया और उसमें हरी मिर्च डाल दिया, उनको भून लूँगी। प्याज वगैरह मैं नहीं डालती हूँ, बहुत कम सब्ज़ी में यूज़ करती हूँ। सुबह की मैं तो मतलब बिल्कुल करती ही नहीं हूँ और शाम की मैं भी करती हूँ तो किसी दिन करती हूँ, किसी दिन नहीं करती। दूध वगैरह भी आके रखा है और जितना भी वीडियो बन जाए लगता है उतना ही डाल दो, पता नहीं आगे क्या होगा वीडियो में, क्या नहीं होगा, समझ में नहीं आता। तो देखिए इसको मैं फ्राई कर लूँगी, मिर्च डाल दिए और धनिया पाउडर डाल दिया थोड़ा सा और इसको फ्राई करूँगी और इसमें डाल दूँगी थोड़ी सी कस्तूरी मेथी। उससे क्या है ना कि टेस्ट आ जाता है कस्तूरी मेथी से और गरम मसाला। बाकी कुछ भी नहीं डालूँगी इसमें, इसको इस तरह से ही कर लूँगी। मैंने सोचा कि ब्लॉग थोड़ा बड़ा बनेगा, ब्लॉग नहीं बना, छोटा ही बना, तो मैंने इतना सा ही डाल दिया। आगे देखती हूँ क्या करती हूँ क्या नहीं, कि ब्लॉग थोड़ा बहुत भी और होगा तो लेके आऊँगी। मतलब मैंने सोचा कि अब दूसरा ही बनाऊँगी, जो इतना है इतने को ही डाल देती हूँ। ये काफ़ी दिन का था तो मैंने सोचा जितना ब्लॉग है उतना ही डाल देती हूँ, और बना हुआ और था नहीं तो उसमें से कुछ क्लिप डाल देती मैं, तो जितना है उतने से काम चला लूँ, क्या करूँ। और ये देखिए सब्ज़ी को अच्छे से मैंने फ्राई कर लिया है। अभी बर्तन वगैरह पड़े हैं, दूध वगैरह गर्म करना है, तो बस यही लगे हुए हैं। ये देखिए दूध की थैली निकाल के पहले इनको धो के रखूँगी, तीन लीटर दूध आता है। और काम करते करते सुबह से हालत ख़राब हो जाती है। सुबह का बारह, साढ़े बारह, एक बज जाता है, फिर से मतलब दोपहर का चालू हो जाता है। तो कुछ ऐसे ही दिन बीतता है। और ये देखिए मैंने बर्तन रखे थे उसके और मैं उनको साफ़ कर रही थी। उस पर अच्छे से नहीं होते हैं तो मैंने उसमें पीताम्बरी डाल के और अच्छे से, और गर्मी में मेरा मतलब वेट भी इतना जल्दी कम होता है कि खड़े से ही मतलब पसीना इतना चलता है कि बहुत ज़्यादा वर्जिश वगैरह भी इतनी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती अपने आप खुद से ही घट जाता है। तो अभी मैं गैस वगैरह है, आज मतलब उस दिन छुट्टी थी तो ये छुट्टी पर ही थे, चार दिन की छुट्टी ले रखी थी। तो छुट्टी पर थे तो इसलिए मैंने सुबह नहीं बनाई रोटी वगैरह और आज सुबह बनाने से छूट गई, नहीं तो सुबह बनानी पड़ती है। तो मैंने बस आटा वगैरह नहीं लगाया था, दोपहर में ही लगाऊँगी तो मैंने बस सब्ज़ी वगैरह बना के रख ली थी, क्योंकि कुछ तो होना ही चाहिए, नहीं तो फिर सब्ज़ी बनाओ और रायता वगैरह भी बनाओ तो काफ़ी टाइम लगता है। तो इधर देखिए बर्तन साफ़ करके रख दिए, गैस वगैरह भी साफ़ कर लेती हूँ। और गैस पर भी डेली का जूना वगैरह मारना पड़ता है, क्योंकि चिकनी हो जाती है बहुत सब्ज़ी वगैरह बनाने से। तो धो तो इधर ही पानी डाल डाल के धो, फिर इसको पानी को साफ़ करो, क्योंकि इसका पाइप इतना ही छोटा है जो यहाँ तक ही आता है और सिलेंडर बाहर रखा है, इसलिए अंदर को नहीं जा पाता है। तो बस कपड़े से, गीले कपड़े से तीन चार बार पोंछती हूँ धो धो के कपड़ा, और उसके बाद सूखा कपड़ा मार देती हूँ एक बार। और देखिए टाइल्स भी ये छीटा जाते हैं तो इन पे भी हो जाता है, तो इनको भी साफ़ कर लूँगी। और चलिए फिर वीडियो का भी एंड कर लेते हैं। कल मिलते हैं आप लोगों से एक न्यू वीडियो के साथ। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना। तो चलिए फिर बाय, कल मिलते हैं।